जाहिन सातियों कैसे आप लोग उमेते दोस्तों आप सब बहुत अच्छे सोंगे दोस्तों आपके बीएट फरस्टियर में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्स है साइकॉलोचीकल प्रेसपेक्टिशन कही कही हैं जोबी तोस्तों इस विषय का जो आधार है वह यह थे ऐएजुकेशन साइकोल जिया और आपका जो भी युनुवस्टी युश्टों आपके एक्समें एक क्वेश्चन तो एजुकेशन साइकॉलोजी से हमेशा पूछे जात अब वो कुछ भी पूछ सकते हैं, education psychology सैचिक मनुवग्यान किसे कहते हैं, सिख्छा और मनुवग्यान में संबंद क्या है, education psychology का अर्थ, परिभासा, इसको प्रकृति या फिर एक सिख्छक के लिए सैचिक मनुवग्यान क्यों आवस्चक है, तो बच्चो इस प्रश्ण से सं अच्छे प्रश्ण, important प्रश्ण आपकी एक्जाम में पूछे जा सकते हैं, हम उसको इस वीडियो में discuss करने बारे हैं, यानि कि इस वीडियो में हम जानेंगे, education psychology की अर्थ, परिभासा, उद्देश शी के बारे में जानेंगे, इसके छेत्र को समझेंगे, इसकी व्याख् पहुत स्वाकत है, इस चैनल पे, इस वीडियो में, आइए दोस्तों इस वीडियो को सुरू करते हैं, और सबसे पहले जानते है, educational psychology का literal meaning, साथिक अर्थ क्या होता है, सैच्छिक मनुवग्यान का अर्थ क्या होता है, सैच्छिक मनुवग्यान का अर्थ क्या होता है, प्लस मनुवग्यान, मनुवग्यान का मतलब क्या होता है, मन का विग्यान, आपके मन को पढ़ना, आपके वहवारों का पढ़ना, क्रो इन क्रो ने कहा था, कि जो मनुवग्यान होता है, सैच्छिक मनुवग्यान, वो किसी बालक के जनम चले के मृतु तक उसके वहवारों का उसके अन्हों के वर्ण होता है तो मनोविग्यान का मतलब किसी के वहवार का अध्यान करना किसी का मन का अध्यान करना और सिक्षा मनोविग्यान मतलब सिक्षा में संबंदित तो देखें यहाँ पर आपको सिक्षा मनोविग्यान के अर्थ में आगर आप देखेंगे, तो सिक्षा मनुविज्यान एक महत्पूर साखा है, यहां दो सब्दों से मिलकर बना एक कौन सा बच्षो सिक्षा और मनुविज्यान, जिसका अर्थ होता है कि सिक्षा की प्रकिरिया से सम्बंदित, वहवारों का अध्यान करने वाला विग्यान सिक्षा मनों विग्यान के बारे में यहां लिखा है कि सिक्षा से सम्मंदित वहवारों का अध्यान करने वाला विग्यान दूसरे सब्दों में हम क्या कह सकते हैं कि ऐसा विग्यान जो सिक्षा की प्रकिरिया में मानों वहवार का अध्यान करता हो इसी को हम क्या करते हैं सिक्षा की प्रक्रिया में मानों के वहवार का अध्यान एक बच्चा है वो teenage में कैसे behave करेगा adolescence में कैसे behave करेगा सैसे आवास्ता child rule में वो कैसे behave करेगा उसका बरताओ कैसा है इसके बारे में मनोविग्यानी का अध्यान करना है बच्चो अब आई नीचे कुछ और लिखा है कि सिक्षा के छेतर में मनोविग्यान वीधियों का परियोग सिक्षा मनोविग्यान है ठीक है चलिए सिक्षा मनुविग्यान का मुख्य के अंदर मानव वहवार है सिक्षा मनुविग्यान खोज तता निरिक्षर द्वारा प्राप तत्यों को संग्रहित करके उन्हें सैंधानतिक रूप परदान करता है और इसकी वीधियों के दारा सिक्षा समधित समस्याओं का समधान किया जाता है अगर मालेजी कोई बच्चा पढ़ना नहीं चाहता है तो आप as a teacher आप ये जानने की कुशिस करेंगे कि आखिर ऐसी क्या problem है हो सकता है बच्चे को interest ना हो तो आप उसकी कम्यों को जानके वेग्यानिक अध्यान से वेग्यानिक धंग से उसकी कम्यों को पूरा करेंगे और फिर उसके पढ़ाई में मन लगाने की कोशिस करेंगे अपने सिक्षण वीधि कोई ऐसे interesting या रोचक मनाएंगे खेल वीधि से discuss करके ताकि वो बच्चा न पढ़ने वाला बच्चा भी पढ़ने लग जाए तो सिक्षा मनोविधियान की करें हम अर्थ की बात करें तो सिक्षा मनोविधियान सिक्षा की प्रकिरिया में मानों के विहवारों का अध्यान सैचिक मनोविधियान कह राता है अगर हम इसकी परिभासा की बात करें बच्चो तो best परिभासा जो मैंने आपको पहि भी बताया था अगली परिवासा की बात करें तो अगली परिवासा यहाँ आप देखें प्रोफेसर ट्रो ने कहा था कि सिच्छा मनविज्ञान सैच्छिडिक प्रस्तितियों में मनविज्ञान पक्च का अध्यान है कुछ और परिवासा हैं अगर आप देखेंगे नौल एम अन्न की अनुसार शिक्छा मनविज्ञान मुख रूप से शिक्छा की सामाजिक प्रकिरिया से परिवर्थित या निर्देसित होने वारी मानो वहवार के अध्यान से संबंदित है तो यह हो गई कुछ परिभासा हैं बच्चो, छीख है, चलिए, अगर हम एक और परिभासा देख लेते हैं बच्चो, जैसे कि कॉल्सिरिक नहीं कहा कहा था, सिक्षा मनुविज्ञान, मनुविज्ञान के सिधान्तों तता खोजो का सिक्षा में परिओगे, जो भी साइकॉल से देखा, अपने परिभासा देखा, एक पॉइंट और यहां पर आता है, कि सिक्षा मनुविज्ञान का उद्देश से क्या है, यह वड़ा अच्छा प्रश्न है, अब दो टाइप्स के देख सकते हैं, सिक्षा मनुविज्ञान के उद्देश लगबग वही है, जो दो पार्स में classified है, पहला क्या है, सम्हानि उद्देश और विस्स्ट उद्देश, सम्हानि उद्देश के बारे मिंसकी इंदर ने क्या कहा, सिक्षा मनुविज्ञान के सम्हानि उद्देश वैक्तियों तत्यों और सम्हान नियमों का ऐसा संगरो परदान करना जिसकी आधिक लक्षेों को अधिक से पराप किया जा सके आप इसी बच्चे को पढ़ा रहे हैं तो बढ़ा होके जिक वईवसाय करे गा या कहीं दिया जाता है, इसकी दर ने कहा था पहला बचो ऐसा सिधान्तों की खोज एवं तथ्यों का संग्रह करना जिससे बालक के वेक्टित्थों का विकास में सहायता प्राप्थ हो सिक्षड के सिक्षड कारे में सहायता प्राप्थ हो सिक्षण विधियों में सुधार लाये जा सके और सिक्षण के सांस्क्रिटिक लख्षे हो यह उन्होंने समाने हो देशों के अंदर रगा विस्ष्ट देशों की बात करें सिक्षण मनुभिज्ञान द्वारा इस बात की जानकारी प्राप्थ होती है यह सिक्षण को बताया जाता है कि बच्षों का एज यह है वो इस वर्ग के अंतर आते हैं तो वो इस वर्ग के अंतर यही सारी चीज़े सीख सकते हैं तो यह विस्ष्ट देश है कि सिक्षण को यह जानकारी देना कि बालक की सीमा तक सीख सकता है उसका समाजिक वहवार कहां तक सुधार किया जा सकता है अब एक छोटा बच्चा अब आप सुछते हैं कि वह बड़े जैसे भी एपरे नहीं कर सकता है क्योंकि वह अभी उस आवस्था में नहीं गया तो यह हमें मनोभी ग्यान के जरीए प्राप्त होता है एक सिक्षक को जांकारी में बच्चे को उस एज में बच्चे का लाजिम है नैचुरल है कि वह ठोड़ा सा ना परेंस से कॉन्ट्रेक्ट होता है उनकी सोच अलग होती है वह ठोड़ा सा बीच में कुछ बहस करना यह सारे चीज़ नाजिम है यह नैचुरल है तो आप इस चीज को समझना पड़ेगा, हमें अपने आपको समझना पड़ेगा, अगरा बच्यों बालक के विकास है तू, उप्यूग सैचिक वातावरन, प्रादान करना, अर्थात, उप्यूग पाथे करम, सिक्षड विदिया, सिक्षड समागरी का चुनावा में सहायता सिक्षड को बताता है, कि आप कैसे वातावरन बनाएं, कौन से पाथिक्रम से पढ़ाएं, कैसे सिक्षड विदिया, तो यह सारी चीज़ एक सिक्षड को पढ़ाएं, यह हम देख रहे हैं मनोविज्ञान के उद्देश, तीसरा विस्षड उदेश में, बालकों के प्रति सिक्षा मनोविज्ञान की अंतर दर्सन प्रद्दि क्या होता है, यह बड़ा अच्छा प्रोश्म है, ठीक है, सिक्षा मनोविज्ञान की अर्तं अंतर दर्सन प्रद्दि, देखो मनोविज्ञान के बारे में हमने जाना है, यह मनोविज्ञान है, वहवारों का विज्ञा अंतर दर्संग पद्यतलि को देखना अपने अंदर की चीजों का दुछे बैठोस्ट दॉटसर बथे होजों अंतरवान से और मैंने तो अपने अंतर दर्संग कर लिया मुझे सच बता रहा हूं एक बार खुद का अंतर दर्संग जरूर करना खुद को एनलसिस करना कि किस छोड़ी सी बात को लेगा यार वियार हीूमर पता है इंसान को ना इंसान को सर्वस्रेस्ट प्राड़ी इस वर ने बना है हम कितने जानदार चीज़े ना पसू पक्छी पेड़ पोधे इंसान सब जानदार चीज़े हमसे बेस्ट कौर हो सकता है किस बात के लिए टिंजन किस बात के लिए सोच रहा है किस बात के लिए नर्वस और किस बात के दिप्रेशन तो अंतर दर्सन मतलब होता है कि बच्चो अपने मांसी क्रियाओं का खुद से विश्ले सड़ करना या पत्ति मनोविज्ञान के अंतरिक अन्य किसी विशे में नहीं मिलती इसकीनर ने इस मनोविज्ञानिक रूप प्रदान किया है इसके अनुसार अपनी आत्मा में देखना ही अंतर दर्सन है बच्चो इसकाउट का कहना है कि अपने मन के कारियों को करमानुसार विश्ले सड़ करना ही अंतर दर्सन है अपने मन के गारिये को आपका मन किदर जा रहा है किदर विचली तो रहा है सेल्फ कॉंसे है सेल्फ कंट्रोल ठीक है अपने नफस को काबू करना इस जिए ने बेस्ट जिहाद होता है जिहाद के मतलब अपने नफस को काबू कर लेना अपने मन को काबू कर लेना तो ये बेस्ट चीज़ होती है चलिए वुडवर्थ ने कहा था कि अंतर दर्सन आत्म निरिक्षण है खुद का निरिक्षण करना अंतर दर्सन मैं उम्मिद करता हूं बच्छों अंतर दर्सन आपको समझ में आगया होगा अब अंतर दर्सन के कुछ गूर्ण है जो निरिक्षण करना दूसरा बच्छों निरिक्षण की जाने वली वस्तमों का सदा व्यक्ति के पास रहना दूसरों की मानसी क्रियाओं को अनुभूती और समय की सुभी था अब आई थोड़ा उसको देख लेते हैं क्या बच्छों इस पद्दिती में सिख्छार्ती को स्वयम ही अपनी मानसी क्रियाओं का विच्छ लेसर करना पड़ता है इससे विद्यार्ति स्वयम अपने आपको समझने में समर्थ होता है अपने आपको समझ जाएंगे और जो इनसान अपने आपको समझ गया यार बस ख़तम अच्छा ओजा सर की मुझे एक बात याद आ रही है ओजा सर एक लिक्चर में कहते है कि जो इंसान दुनिया के सब के बारे में जानता है ना वही दोग चपरासी बनते है और जो खुद के बारे में जानता है ना वो राजा बनते है तो दुनिया को जानने से पहले इंसान को खुद को समझना चाहिए औज़ासर की बात है मुझे बढ़ा अशा लगा इस बात अपने आप को समझना है आंत दverbs करना चाहिए बहुत सारे चीज़ है मुझे बहुत सारी चीजह है आभी पाुछ Vin zu pinky सबसे आचा अंतर निरिचर पद्दिती में जिस वहवार या वस्तु का निरिक्षर किया जाता है वो हमेशा उस वक्ति के पास एता है वहवार का मतलब जैसे हमारा भी हैवियर हो सकता है हम मुबाइल में बहुत जारा समय खराब कर रहे हैं या फिर मुबाइल पर देख रहे हैं तो क्या चीज़ देख रहे हैं इसका दरसन करी इसका अंतर दरसन करी अगर मेरे चैनल को देख रहे हैं तो डेफिनिटली आपको कुछ अच्छा मिलने वाला है मगर आप कहां समय खराब कर रहे हैं समय का अंतर दासर करी है कहां समय खराब करते है दूसरों की मानसी करियाओं की अनुभूती अंतर ने देख चला पद्धिती का यह एक भी गुड़ है कि इस पद्धिती में मनुस्य अपने मानसी करियाओं के साथ थी दूसरों की प्रक्रियाओं से भी अध्धन कर सकता है इस परकार व्यक्ति प्रसपर स्वायोग भी कर सकता है मतलब जैसे कि माली कोई सफल व्यक्ति है वो अपने समय को कहां भी दाता है हम अपने समय को कहां भी दाते हैं तो इस प्रकार से हम दूसरों के मांसिक रिया अच्छे लोग कैसे सोचते हैं अच्छे लोग कैसे सोच कि वह आगे बढ़ते हैं इन सारे चीज़ों की बार समय की सुविधा इस पद्धती द्वारा समय में भी सुविधा तथा बच्छत होती है जब चाहे अपने मन का अध्यन कर सकते हैं बच्चो एक और पॉइंट देख लेते हैं बच्चो फिर उसके बाद इस वीडियो को खतम करेंगे अगला पॉइंट क्या है बच्चो कि कच् तो पहला बच्चो बाला की सारी किरियाओं का अध्यन ठीक है बाला की सारी किरियाओं का अध्यन के बाला कैसे रियाक्ट कर रहा है बाला की मांसी किरियाओं का अध्यन बाला के सनवेगा अत्म किरियाओं का अध्यन और वनसानुकरम एवं वातावरल का अध्यन ये बूच्छा मनविज्यान के छेतर हैं, इन सब अध्रगत आते हैं. व्यक्तिकत्थ विभिन्ता का अध्यान, कुछ बच्चे different होता है, individual difference की बात की जाई है, अपचारी अपचारी अपराधी बालको का अध्यान, कुछ क्लास में सरार्थी, अपराधी का मतला बोन जिक्रिबि होता है कोई कम जोर होता है इन सब के अंत्रगाद यह क्या होता है सिक्षा मनविग्यान यह सारे चीज़ के चेत्र हैं इसके अंत्रगाद यह सारी चीज़ आती है मैं उम्मिद करता हूँ कि अगले वीडियो में देखने हैं इस वीडियो में पिला रही है तो अब आपको गया करना है बच्चे ओ आत्म निरिक्षण तो अच्छा होता है बगर आपको कभी-कभी खुद दूसरों से भी निरिक्षण लेना होता है तो इसलिए मैं आपको यह निरिक्षण का कारें दे रहा हूँ कि आप इसका टेस्ट करें कि यह वीडियो कैसी लगी और कमेंट में मुझे बताएं कि वीडियो कैसी लगी वीडियो पसंद आई होगी तो आपके कमेंट का मुझे इंतजार रहेगा जैसा आपके कमेंट रहेगा मैं और कोशिश करूँ और बहतर बनाऊ अगर अच्छा नहीं लगा तो और बहतर और अपनी चैनल पर मेहनत आपकी जो भी और टॉपिक्स है उसको हम अगरी वीडियो पर देखेंगे आप में यह चीज्ज नोटिस कि होगा जो कि पूरे वीडियो से में नहीं का वह बच्चो सब्सक्राइब करने के लिए तो दोस्तों मुझे बहुत खुशी होगी एकर आप चैनल से के साथ फिलालिस में इतना यह खुब ख्याल लखें पड़ते रही है इस टेड़ी जरूब करें और अपने दोस्तों को ले लिए जोगी एस चाहिए जया बारा साथ यो